नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे, मैं पूनम आपके साथ। सनी देओल अपनी अपकमिंग फिल्म गदर 2 के प्रमोशन में बिजी हैं। हाल ही में सनी देओल ने बॉर्डर पार दूसरे देशों में किसी व्यक्ति से प्यार करने पर अपनी राय दी है। उन्होंने कहा कि समाज को बॉर्डर के दोनों तरफ के लोगों के प्यार को अपनाना चाहिए और उन्हें सम्मान देना चाहिए। एक इंटरव्यू के दौरान सनी देओल से पूछा कि वो सीमा हैदर और अंजू के केस पर क्या कहना चाहेंगे। सनी देओल ने इसका जवाब देते हुए कहा कि हमें दूसरों की पसंद और इच्छा का सम्मान करना चाहिए। सनी देओल से ये भी पूछा गया कि क्या गदर जैसी फिल्में लोगों को इंटरनेशनल बॉर्डर क्रॉस कर ऐसे कदम उठाने के लिए प्रेरित करती हैं। सनी ने इसका जवाब देते हुए कहा, नहीं, अब मैं ऐसा नहीं मानता। आजकल तो लोग टेक्नोलॉजी के जरिए ऐप्स पर नए लोगों से मिल रहे हैं। अगर दो लोग एक दूसरे से प्यार करने लगे तो जाहिर है कि वो मिलना चाहेंगे और साथ रहना चाहेंगे। सनी देओल ने आगे कहा, हमें ऐसी चीज़ों पर अपने ओपिनियन दूसरों पर थोपने की बजाय लोगों की इच्छा और पसंद का ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि ये उनका पर्सनल मैटर है। ये कितना सही है या कितना गलत है, ये उन पर और उनके फैसले पर ही निर्भर करता है। उन्होंने ये भी कहा कि वो न्यूज़ भी कम ही देखते हैं। सनी बोले, मैंने बचपन से बहुत कम न्यूज़पेपर पढ़े हैं और टीवी पर न्यूज़ भी ज़्यादा नहीं देखी। मैं सिर्फ स्पोर्ट्स पेजेस देखता था। इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।